तेरी उंगली थाम के ही चलना सीखा है माँ, तेरा नाम।
Hello friends, welcome to my YouTube channel study material A to Z में कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. दोस्तों NAVY SSR AA का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपका जारी कर दिया गया है और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका जो पॉइंट था दोस्तों आपके कट ऑफ को लेकर कि किसका ADMITCARD आएगा, इसका वीडियो दोस्तों आपका आ चुका है। और यहाँ पे दोस्तों आपको टेलीग्राम पे आकर तीन वीडियो जो कि कंटिन्यू मैंने कल प्रोवाइड करवाए थे, वो वीडियो अगर देख लेते हैं तो आप आवेदन करने में आपको पता चलेगा कि आप जो किस स्टेट के हैं, सभी स्टेट का मैंने डिस्कस कर चुका हूं ये चीजें तो। लेकिन आज हम बात करेंगे आप जो आवेदन फोन से करें या फिर दोस्तों आप ई मित्र से आवेदन करें, EXAM CENTRE कहां पे जाएगा, क्या ऑफिशियल न्यूज भी अब जो Navy ने आपकी अनाउंसमेंट कर दी है। तो बिल्कुल दोस्तों आपका नोटिफिकेशन जो कि डिक्लेयर कर दिया गया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको, अगर नहीं पता है तो आप आकर यहां से जो कि देख सकते हैं। और या फिर दोस्तों अपने Navy का जो डैशबोर्ड है उसमें करंट जो अपॉर्चुनिटी है इस पे आप क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कि क्या किस प्रकार का सीन जो कि आपको Navy ने दिखा दिया है। हो सकता है कि कुछ लोगों को लगता होगा कि ये भी फेक है, क्योंकि भाई इतना ज्यादा जो कि Navy ने मतलब एक चाल चली कि आपको इतना भी पता नहीं लग सके और सब कुछ जो ऑफिशियल था उन सभी को तुम फेक बना चुके थे। और दोस्तों हमने तो बिल्कुल भी नहीं बोला था, हमने जो ऑफिशियल था उसको ही बोला था, हम अपनी बड़ाई नहीं कर रहे हैं दोस्तों, मैं आपको बता रहा हूं क्योंकि जो ऑफिशियल था हमने वो चीजें आपके सामने रखी थी। और आज फिर से एक ऑफिशियल जो नोटिस है आप देख सकते हैं, सेम टू सेम वही जो कि नोटिफिकेशन होगा, ऑफलाइन एग्जाम होगा। लगातार कैंडिडेट के कमेंट आ रहे थे कहां पे लिखा है ऑफलाइन एग्जाम, तो बिल्कुल ऑफलाइन एग्जाम होगा, सेम डे को रिजल्ट आएगा, पूरी प्रोसेस डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपका सवाल होगा कि सर ये जो नोटिफिकेशन आया है क्या बिल्कुल आपकी Official website पे आ चुका है? यहां से आप, आप अपना नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और ये मैंने टेलीग्राम पे फॉरवर्ड कर दिया, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। दूसरी चीज दोस्तों आती है बात यूनिटी की, ट्विटर कैंपेन की। तो दोस्तों आज जो कि लोग बहुत बड़े जो कि आपके बड़े बड़े यूट्यूबर हैं वो डिसीजन तो ले रहे हैं, हम एक साथ हम डिसीजन लेंगे कि आपका ट्विटर कैंपेन, लेकिन आज वो जोश नहीं रहा जिस प्रकार से आपकी कम से कम 10 दिन पहले हमने इन्फॉर्म किया था कि अब जो आपको कुछ ना कुछ करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास सबूत था, हम एम्प्लॉयमेंट न्यूज को लेकर हम चला सकते थे ट्विटर कैंपेन, लेकिन आज वो नहीं है। लेकिन फिर भी आपकी यूनिटी बहुत जरूरी है दोस्तों। कमलेश प्रजापत के नाम से टेलीग्राम ग्रुप बनाया गया है, आपका डाउट ग्रुप है, उसमें जो कि आप अपने आप से डिस्कस कर सकते हैं और एक साथ कितने कैंडिडेट ऐड हो सकते हैं वो जो कि आप ऐड हो जाइए। वहां पे हम यूनिटी की बात भी करेंगे कि किस प्रकार से कोई भी ऐसा अभियान जो कि ट्विटर कैंपेन चलाने की बिल्कुल ये तो होगा कि हम तो बिल्कुल कोशिश तो करेंगे, Navy हमें रिस्पॉन्स दे या नहीं दे, लेकिन कोशिश हमारी बिल्कुल रहेगी। तो दोस्तों अब बात करते हैं आपके सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका जो ADMITCARD और जो आपकी ये चीजें तो हो गई, फॉर्म को अप्लाई कर देना। फॉर्म अप्लाई डब्ल्यू और एसएसआर दोनों के लिए किसके लिए क्या कट ऑफ, वो भी आप वीडियो देख लेना कि कट ऑफ में क्या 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 जो कि सुधार है। रही बात आपके डॉक्यूमेंट की, तो डॉक्यूमेंट आपका सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, 10वीं 12वीं का मार्कशीट होना चाहिए और आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये तीनों चीजें हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। और अगर दोस्तों आपके पास जो कि आधार कार्ड नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन अगर डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो भाई आप आवेदन नहीं कर पाओगे। ये चीज आप नोट कीजिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट इंपॉर्टेंट है यार, क्योंकि आपको पता है डोमिसाइल सर्टिफिकेट के आधार पे ही आपकी मेरिट तैयार की जाती है। तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं लगाओगे तो फॉर्म रिजेक्ट किया जाएगा। लगातार कमेंट आ रही थी कि सर मेरे पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट ही नहीं है, तो भाई अब गलत हो रहा है, क्योंकि डोमिसाइल सर्टिफिकेट हम डॉक्यूमेंट का वीडियो कभी लेकर आ चुके थे और डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको बताया जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है वो तो आपको देनी ही पड़ेगी ना। आप ऐसे थोड़ी है कि उसके जगह आधार कार्ड लगा दोगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। Domicile certificate very very most important role play करता है आपका दोस्तों Navy एसआर और डब्ल्यू के अंदर, ठीक है, और एयरफोर्स के अंदर भी रोल प्ले करता है। अब बात आती है आपकी EXAM CENTRE को लेकर कि EXAM CENTRE, दोस्तों मुझे पता है कि आपका EXAM CENTRE बाहर जाएगा जब भी ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट होता है, इतनी सीटें वहां पे जो आपका स्टेशन होता है वहां पे इतनी अलाउड नहीं है। अब मैं बात करता हूं राजस्थान स्टेट की, तो राजस्थान स्टेट के अंदर अगर हम बात करें तो जोधपुर स्टेशन है, वहां पे कैंडिडेट को बुलाया जाता है। अब जो राजस्थान के जोधपुर स्टेट के अंदर जो कैंडिडेट नहीं आ पाते हैं उन कैंडिडेट को भेजा जाता है गुजरात। गुजरात में भी कई स्थान है जहां पे आपको भेजा जाता है। तो आपका स्टेट से बाहर आना बिल्कुल दोस्तों जायज बनता है स्टेशन। और इन्होंने जो कोविड नाइनटीन की जो सिचुएशन दी थी, लेकिन भाई एग्जाम आपका कोविड नाइनटीन बाहर आने के बाद होगा, ये चीज तो आप समझ सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपके लिए टेस्ट सीरीज नंबर वन आपके लिए प्रोवाइड करवाई गई है और अभी से हम स्टार्ट करेंगे भाई बिल्कुल, क्योंकि अब टाइम नहीं है Navy के, तो हम टेस्ट सीरीज नंबर वन दे चुका हूं। और बहुत सारे कैंडिडेट की कमेंट आ रहे थे कि सर टॉपिक वाइज मैटर दीजिए, तो टॉपिक वाइज मैटर भी प्रैक्टिस दे सकता हूं, मैं प्रैक्टिस दूंगा, तो आप टॉपिक वाइज भी प्रैक्टिस कर लेना।
आपको टेलीग्राम पे मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और कोई भी क्वेरी है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। और भाई सभी कैंडिडेट अब फॉर्म को अप्लाई करना स्टार्ट कर दो, क्योंकि हो सकता है कि आपकी साइट जो बिल्कुल जो कि अंडर मेंटेन या फिर कुछ प्रकार की इस प्रकार की समस्याएं इसके अंदर हमेशा होती रहती है। आवेदन कर दो, अप्लाई कर दो। अब रही बात ई जो कि आपके ई मित्र, तो कोविड नाइन्टीन सिचुएशन है, कोविड नाइन्टीन सिचुएशन है तो आप फोन से फिलअप कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना, थोड़ी सी क्लियरिटी का ध्यान रखना, डॉक्यूमेंट पूरे फिलअप कर देना और वीडियो दोस्तों देख लेना कि आपको कौन कौन से किस प्रकार से फॉर्म को फिलअप करना है। और आप सभी अगर कमेंट बॉक्स में कुछ बोलोगे कि आपको कोई वीडियो चाहिए अप्लाई के रिगार्डिंग तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको वो भी वीडियो दे दूंगा। तो इस वीडियो पे लाइक आपको वन के होने चाहिए दोस्तों, आपको बिल्कुल वीडियो मिल जाएगी अगर आप अच्छे से इस प्रकार से अगर करते हो तो। आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए पूरी डिटेल से बता दूंगा कि आपको किस प्रकार से फॉर्म फिलअप करना है। तो बिल्कुल यही प्रोसेस थी दोस्तों। और अब आपका एग्जाम ऑफलाइन होगा और ऑफलाइन अब नेक्स्ट वीडियो हमारा ऑफलाइन की रिगार्डिंग रहेगा, किस प्रकार की ओएमआर सीट होती है, किस प्रकार से आपके वहां पे प्रोसेस होती है, किस प्रकार से रिजल्ट जारी किया जाता है, सारी चीजें डिटेल से बता दूंगा। क्योंकि 2016 में दोस्तों मैंने डबल ए क्लियर किया था और उसमें जो कि मैंने मुझे पूरी पता है किस प्रकार से प्रोसेस होती है, एक ही दिन आपका पीएफटी कंडक्ट होता है, तो सारी चीजें आपको डिटेल से डिक्लेयर कर दूंगा। तो आप जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन कर लो। दोस्तों Navy के रिगार्डिंग आपको सबसे पहले सारी अपडेट, और दोस्तों हमने जितना आपको बोला था आज वो सत्य है। और जो लोग ये बोले थे कि हम ऑफिशियल का इंतजार करते हैं, तो भाई एक चीज समझो कि आपकी सरकारी चीजों पे भी आ चुकी है, तो मुझे तो कंप्लीट विश्वास हो चुका था कि बिल्कुल ऐसा होने वाला है। ऐसा मुझे तब लगा जब उन्होंने 17 से 20 जो एज की थी, तब उन्होंने मुझे लगा था, क्योंकि 17 से 21 एज थी और 17 से 20 बिल्कुल अचानक कर दी, और वो आती है एक केवल नोटिफिकेशन में, Navy ने कोई अपडेट ही नहीं किया था। तब मुझे Navy पे पूर्णतः विश्वास था कि बिल्कुल ये चेंज करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जय हिंद। और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए दोस्तों, इंस्टाग्राम पे आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी इसी प्रकार की क्वेरी है तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए। जय हिंद।